क्या आप जानते हो माउंट आबू का प्राचिन नाम अर्भुदा चल है जो एक साप का नाम है बगवान स्री राम ने यहीं एक आस्रम में सुरुवाती सिख्षा प्राप की थी श्री राम के ग्रेट ग्रेट ग्राणफादर मतलब के बड़े दादाजी ने यहीं एक आस्रम इस डिस्टिनेशन है जहां हर दिन हजारों लाकों लोग आते हैं इस वीडियो में हम माउंट आबू की हिस्ट्री प्लेशिस्ट विजीट फूर्ट ट्रांसपोर्ट और भी कुछ टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे तो चले सबसे पहले हम जानते हैं माउंट आबू की साथ यहां बेजा और ऐसे वह गयरी खाई को पूर दिया गया और नंदी वर्दन परवत का नाम मर्बुदा चल पड़ा जो दिर दिरे आबू के रूप में परिवर्तित हो गया यहां वसिष राश्ट्रम में राजा दिलीब ने 21 दिन तक गुरू वसिष्ट की नंदनी ग स्री राम माउंट अबू में जे गौमूख मंदिर है वहां गुरू वसिष्ट का आसरम है और वही राजा दसत के चारों पुत्र राम लक्समन भरत और सत्रुंत को प्रारंबिक सिक्सा दे गई थी तो आप समझ सकते हो कि इस जगह का पावरानिक महत्व कितना है वैसे तो विलर विकल पर 230 किलोमेटर ड्राइव करते हुए माउंट अबू पहुंच जाता व्यासे आप पब्लिक या प्राइवट ट्रांस्पोंटेशन की मदद से बड़े हाराम से माउंट अबू पहुंच सकते हो अगर ट्रेन की बात करें तो नजदी की रिल्वेटेशन आपू रोड रिल्वेटेशन है जो 27 किलोमेटर के डिस्टन्स पे हैं राजस्तान में GSRTC बसकी मदद से भी हाँ माउंट अबू पहुंच सकते हो नजदी की एरपोर्ट उदेपूर में है जो करीबन 170 किलोमेटर के डिस्टन्स पे हैं अगर आप विकेंड में आ रहे हो तो होटल डुनने में थोड़ी परेशान ही हो सकती है और फेस्टिवल के दोरान सायद आपको इजी लें बजेट में होटल ना भी मिले ऐसा भी हो सकता है जैसे कि दीवाली में दो महिने पहले से ही यहां होटल की एडवांस बुकिंग स्टार्ट हो जाते हैं वैसे यहां बहुत सार होटल, guest house, resort, धरम साला अवेलेबल है मांट आबो में स्टे करने के लिए 100 रूपीज से लेकर unlimited budget तक आपके पास option अवेलेबल है कुछ temples भी है जहां आप advance में permission लेकर without any charge मंदिर के premises में रोक सकते हो मेरी मांट आबो की तिन दिन की trip में एक दिन नकी लेकर के पास में जो चार्ज पर नाइट 800 रूपीज था देखो वैसे तो मांट आबो में बहुत सारे प्लेसे से विजिट करने के लिए अगर आप अपना personal विकल लेकर आ रहे हो तो कोई बात नहीं otherwise आपको यहां पे rent पे बड़े आहराम से विकल भी मिल जाएंगे जिसमें two wheeler के 300 से 500 रूप और फॉर विलर के 1200 से 1800 रूपे और थार जैसी फॉर विलर के 2500 से 3000 रूपे पर डेका जाज होता है जो सेजन के हिस्साब से अपडाउन होता रहेगा लेकिन आपको यहां पे bargaining जरूर करने हैं मांट अबू बहुत ही popular station है जहां आपको हर किसम का खाना और पीना मिल जाएगा अगर आप vegetarian हो या non vegetarian फिकर नॉट यहां आपको सब कुछ मिलने वाला है यहां 100 से लेकर 1000 तक छोटी बड़ी restaurants available है वैसे मैंने अपने trip के दोरान संडे को एक restaurant पर बहुत ही ज्यादा crowd देखा था नकी लेक जाते हुए बाबा साहिब आमेटकर circle है वहां पे अर्बुदा restaurant है वहां पे usually बहुत ही भीड रहती है वैसे मैंने अपने trip में hotel गुजरात में गुजरादी डिस्ट ट्राई की थी जिसकी price 180 रूपिस थी लेकिन taste के हिसाब से वो इतना अच्छा नहीं था दूसरे दिन नकी लेकिये पास में जो hotel होनेस्ट है वहां पे South Indian ट्राई किया तो ज जहां canteen है वहां different food ट्राई किया जो बहुत ही tasty था मतलब इतना समझ लीजे के Mount Abu में खाने पीने में आपको कोई भी परेसानी नहीं होने वाली देखो वैसे तो मैं Mount Abu काफी बार आ चुका हूँ लेकिन इस बार solo traveling कर रहा हूँ और कुछ unexplored places को भी explore करने वाला हूँ ऐसे दो places हैं जो मैंने first time explore किया और उनमें से एक place one of my favorite place in Mount Abu बन चुका है जिसकी बात हम बात में करेंगे Mount Abu में बहुत सारे places है विजिट करने के लिए जो आप दो या तिन दिन में तो विजिट कर ही नहीं सकते लेकिन कुछ popular destination है जो आपको जरूर विजिट करने चाहिए उनमें से नकी लेक और गुरू सीखर मस विजिट places है तो चलिए हम साथ में virtually वो सारे places को विजिट करते है जो मैंने इस तीन दिन की trip में विजिट किये है माउंट आबो में गुरू सीखर रोड पर आगे बढ़ते हुए सबसे बहले मैंने सूबनात महादेव मंदिर विजिट किया और उसके बिल्कुली फास में संसरोवर जो काफी खुबसूरत छोटा सा तालाब है जिसमें आपको कुछ मचलिह भी देखने को मिलेगी बाद में मैंने विजिट किया अचलिस्वर महादेव टेंपल जो 9th century में पर्मा डाइनेस्टी में बनाया गया था आपको ये पता ही होगा कि महादेव के मंदिर में सिवलिंग की पूजा की जाती है लेकिन इस मंदिर में बगवान के पैर के अंगुठे की पूजा की जाती है वहाँ से आके जइन टेंपल और एक हिल पर चामुड़ा माताजी का भी मंदिर है इवनिंग के टाइम पे में गुरु सीखर पहुँच गया जो माउंट आवो की सबसे बड़ी चोटे है जो सी लिवल से 1722 मिटर की हाइट पे होने के साथ साथ माउंट आवो में सबसे ज्यादा विजिट किया जाने वाला मेजर एट्रेक्शन भी है मेरे इस सबसे आपको यहाँ अल्ली मॉर्निंग या फिर इवनिंग के टाइम पे ही आना चाहिए सेकंड डे 11 सप्टेंबर 2022 मॉर्निंग में मैंने सबसे पहले विजिट किया टोड रॉक जो नकी लेक के पास में है और यह वही जगह है जहां स्वामी विवेकानन जी ने कुछ हपतों तक तपश चरिया भी की थी वैसे यहाँ एक ऐसा रॉक है जिसका सेफ टोड मतलब की मेंडग जैसा है और इसलिए इसे टोड रॉक भी कहते हैं बाद में में नकी जिल के पास में जो परीक्रमा मार गए वहाँ पे वाकिंग करते होगे थोड़ा टाइम स्पेंड किया दो छोटे गार्डन भी विजिट किये और बाद में पहुँच गया माउं टाबू के सबसे ज्यादा विजिट की जाने वाली जगा नकी लेक सिर्फ एक ही रात में नाकुन मरलम नेल की मदद से इस जिल को बनाया गया था और इसी लिए इसे नकी जिल कहते हैं जो इंडिया का एक लौता आर्टिफिशल लेक है जो इतनी हाइट पे है नकी लेक में आप कुछ वाटर एक्टिविटीज भी कर सकते हो जैसे के जोर विंग जिसके प्राइज 150 रूपीज है बोटिंग में पैडल बोट के 200 रूपीज और पैसेंजर बोट में 300 रूपीज चार्ल लिया जाता है और नकी लेक फोटोग्राफिक के लिए बहुत ही बहतरीन जगा भी है अर्बुदार देवी टेंपल जिसे अधर देवी टेंपल भी कहा जाता है जहां आपको करीबन 350 जितने स्टेप चलने होगे और बाद में एक गुफा में बैटे हुए माताजी के दर्सन भी कर सकते हो वैसे अधर का मतलब होता है होट याने लिप्स 51 स संसेट पॉइंट भी है लेकिन वहां ज्यादा क्राउड और एंट्री फीस होने की वज़े से मैं आपको हरीमून पॉइंट ही रेकॉम्डेट करूंगा पार्किंग से करीबन 2 किलो मीटर वॉकिंग करते हुए आप यहां पहुंच सकते हो जहां आपके रास्ते में कुछ बड़े व्यूपॉइंट भी आएंगे जो आप विजिट कर सकते हो यहां एक वन विभाग पॉइंट है जहां पर भी आप जा सकते हो और वहां पर कुछ ट्रेल है जो आप बाइवॉक एक्सप्रो कर सकते हो यहीं से आप हनीमून पॉइंट एंड गनेश टेंपल भी इस जगा विजिट कर रहे हो तो यहां से आप बहुत ही खुश्यूरत नजारा के साथ साथ संसेट को भी काफी अच्छे से एंजोई कर पाओगे थर्ड डे 12 सप्टेंबर 2022 आज मैंने कुछ ऐसे प्लेसे से क्लोर किया जिसे मैंने पहले कभी विजिट नहीं किया सबसे पह आधी आप गव्मुक टेंपल तक पहुच पाओगे यहां गव्मुक स्टेच्यू में से हर रोज सरस्वती नदी का पानी बैचता ही रहता है यहां से थोड़ा ही आगे है गुरू वसिष्ट आस्टम जहां बगवान स्री राम ने शुरू आति शिक्सा प्राप्त की थी य में एक ऐसा ड्रॉन सोट लो जहां पहाड़ों के बीच में बादलों से बात करते हुए कुछ वीडियो को कैप्चर कर पाओ और वो मेरी इच्छा यहां पूरी हुई तो चलिए देखते हैं कुछ बेहत कुपसूरत ड्रॉन यूज़ू गुमुक टेंपल या फिर गुरु वर्सिष राश्रम विजट करने के बाद अब ये मेरी माउंट आबू में सबसे फैवरेट जगा बन चुकी है ट्रेवर्स टेंग जो गुरु सिखर रोड पर एक अनेक्स्टर प्लेस है जहां काफी कम लोग आते हैं मैंने भी ये जगा बहली पार विजट की लेकिन सच कहू तो आपको ये खुपसूरत जगा जरूर विजट करनी चाहिए वैसे यहां entry ticket लेनी पड़ेगी बाद में आप अपना विकल या फिर चलती हुई आगे जा सकते हो यहां एक बहुत ही खुपसूरत लेक है जिसमें काफी सारे क्रोकोडाइल्स और मचलिया भी देखने को मिलेगी पास में दो मांटेंस है एक है वैली व्यूपॉइंट एर दूसरा है आबू व्यूपॉइंट अगर आप वाइललाइफ फोटोग्राफियों में इंट्रेस्टेड हो तो आपको यह जगा जरूर विजट करने चाहिए यहाँ पे आपको कुछ अमेजिंग बर्स देखने को मिलेंगे देखो वैसे तो मांटाबू एक हिल स्टेशन है जो आप किसी भी सीजन में विजिट कर सकते हैं लेकिन मौनसुन में आपको यहाँ पे बहुत ही ज्यादा मजाने वाला है मांटाबू राजसान का एक लौता हिल स्टेशन है लेकिन आपको यहाँ गुजराती लोग ज्यादा देखने को मिलेंगे और उसी प्रभाव की बज़े से यहाँ हिंदी के साथ साथ गुजराती लेंग्वेज भी काफी कॉमन है यहाँ काफी सारे लोग हरिमून ट्रिप आते हैं काफी सारे लोग गुमने के लिए भी आते हैं और कुछ लोग सिर्फ पार्टी करने के लिए आते हैं लेकिन एक ट्रावेलर को जो ट्रावेलर एक्सप्रेंस चाहिए वो सब आपको Mount Abo में जरूर मिल जाएगा मेरे हिसाब से मैंने history, places to visit, hotels, port, transport और भी कुछ topics के बारे में आपको सारी information दे दी है अगर आपके पास और भी कुछ query हो तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हो या फिर मेरे साथ Instagram पे भी जुड़ सकते हो अगर आप Mount Abo के बारे में और भी ज्यादा details में जानना चाहते हो तो Mount Abo की मेरी जो playlist है वो आप देख सकते हो जो यहीं कहीं आपको screen पर दिख रही होगी तो चलिए मिलते हैं इसे के साथ हमारे next video में तब तक अपना खयाल रखिए Save nature, save water, take care, bye bye Thank you for watching this video and do not forget to like, comment, share and subscribe to our channel